हेलो एवरीवन, जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोग फटाफट पहले कमेंट कर दो कि आपका जो ड्रीम जॉब वो क्या है, आपका ड्रीम जॉब नेवी है या एयरफोर्स है। वैसे यार देखो ये दोनों जॉब नहीं, दोनों एक आपको पता है ना, लेकिन फिर भी आप कमेंट कर दो कि आपको किसमें जाना है, आपका ड्रीम क्या है, नेवी है या एयरफोर्स है, ठीक है। तो आज की वीडियो बेसिकली होने वाली कि आपको कैसे आप नेवी के एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो, एक सही स्ट्रेटजी क्या है, सही रणनीति क्या है। और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आने वाली। बाकी जिसको लगता है कि वीडियो लंबी हो रही है वो देखो यार, यहाँ पर आपका देखो जो 3 डॉट होगा ना, आप उस पर क्लिक करके एक प्लेबैक स्पीड का ऑप्शन होगा, ठीक है, उससे आपको वीडियो को 2x कर लो। इससे क्या होगा ना, इससे आपका टाइम बच जाएगा। मतलब कि मान लो वीडियो अगर 8 मिनट की तो वीडियो आपके 4 मिनट में ही खत्म हो जाएगी। तो आप इसको 2x कर लो, ठीक है, मतलब 1.75 या 2x आपको जितना सुटेबल लगे आप कर लो, इससे आपका टाइम बच जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं मैं, अगर आपको एयरफोर्स या नेवी की प्रिपरेशन के लिए किसी प्लेटफॉर्म की तलाश है तो मैं आपको पहले बोल चुका हूं कि Unacademy मेरे हिसाब से बेस्ट प्लेटफॉर्म है। अगर बात करें बैचेस की तो एयरफोर्स XY के लिए एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, यानी कि हुआ है 17 जुलाई को, जिसमें आपको ये सारे एडुकेटर्स पढ़ाने वाले हैं। और रिजल्ट की बात करें तो 250 प्लस सिलेक्शन हुआ है नवंबर वाले एग्जाम में Unacademy प्लस के द्वारा, ठीक है। अगर बात करें NDA के बैच की तो NDA का एक बैच स्टार्ट हुआ 21 जुलाई को, जो कि आपको ये सारे पढ़ाने वाले हैं और आपको ये एयरफोर्स के साथ आपको ये भी मिल जाएगा, ठीक है। और एक और बैच स्टार्ट हुआ है वीर NDA 2 batch, जो कि कंप्लीट कोर्स है, वो कि 24 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और आपको उसमें ये सारे पढ़ाने वाले हैं। तो अगर आपको एयरफोर्स की प्रिपरेशन करनी है तो आप उनके साथ इन सारे बैचेस को भी बोनस में देख सकते हो, ठीक है। मतलब एक ही प्लस सब्सक्रिप्शन में आप सारे बैचेस को देख सकते हो। अगर बात करें ऑफर की तो इस वक्त ऑफर चल रहा है 31 जुलाई तक ऑफर है। 12 मंथ पे 2 मंथ फ्री और 24 मंथ पे 4 मंथ फ्री, ठीक है। सब्सक्रिप्शन लेना बहुत ही आसान है। कुछ लोग मेरे से पूछ भी रहे थे, आपको बेसिकली इस कैटेगरी में गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर हमारा कोड है, किसी का कोड aryan75 use करना है, ठीक है, aryan75 use करना है, अप्लाई करना है। इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोड डिस्क्रिप्शन में है और बैच के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। उसके बाद आप अपना 12 month, 6 month, 24 month, 3 month select करके आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। और चलिए बात करते हैं अपने टॉपिक की कि कैसे आप navy AA या SSR का एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो, इसकी एक सही रणनीति क्या है। देखो यार, बेसिकली जो लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी how to join Indian navy after 12th, देखो मैंने उसमें आपको बताया था कि नेवी में 4 सेक्शन होते हैं, राइट। नेवी में 4 सेक्शन होते हैं। और बात करेंगे सेक्शन की तो आपको पता है कि इसमें इंग्लिश आता है, ठीक है, इसमें फिजिक्स नहीं आता, इसमें साइंस आता है, ठीक है। जो लड़के सबसे बड़ी गलती करते हैं, गलती ये होती है कि लड़के सिर्फ फिजिक्स पढ़ते हैं और इसीलिए बहुत सारे भाई फिजिक्स यानी कि साइंस वाले सेक्शन का आप क्वालिफाई नहीं कर पाते, ठीक है। तो इसमें साइंस आता है ना कि फिजिक्स, आपको इस बात को याद रखनी, ठीक है। इसमें साइंस आता है, उसके बाद मैथ हो गया और GK and reasoning हो गया, ठीक है। चलो अगले पेज बात करते हैं। देखो काफ़ी सारे भाई कह रहे थे कि मतलब यार जीके में क्या पढ़ें, रीजनिंग में क्या पढ़ें। देखो यार मैंने आपको एक वीडियो ऑलरेडी बना दी है कि नेवी में जीके रीजनिंग कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, आप जाकर उसको देख सकते हो, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं कि यार बार बार मतलब उस पर बात करनी चाहिए। वीडियो ऑलरेडी अपलोड है कि नेवी में जीके मतलब क्या आता है, कहाँ से कितना आता है। अगर आप उतना पढ़ लोगे तो डेफिनेटली आप जीके में 15 नंबर तक बहुत ही आराम से ला लोगे, ठीक है। और अगर आपने 15 नंबर जीके में ला लिया, ठीक है, अगर आपने 15 नंबर जीके में ला लिया तो यार सिलेक्शन आपका बहुत ही आसान हो जाएगा। बेसिकली देखो यार नेवी की इंग्लिश, ठीक है, नेवी की इंग्लिश बहुत ही आसान आती है और इसमें आप 20 तक स्कोर बहुत ही आराम से कर सकते हो। अगर आप एयरफोर्स के एग्जाम में 10 नंबर भी ला लेते हो तो विश्वास करो यार आपके लिए 20 नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं नेवी इंग्लिश में, ठीक है। नेवी की इंग्लिश हमेशा आसान आती है और हमेशा ही इसकी इंग्लिश आसान आती है, लेकिन इसका मुद्दा फंसता है साइंस वाले पोर्शन में और मैथ्स वाले पोर्शन में। देखो नेवी का एक स्ट्रेटजी हमेशा रहता है, वो या तो साइंस को टफ करता है मैथ्स को ईजी, या वो मैथ्स को टफ करते हैं और साइंस को ईजी करते हैं। तो आपको इस बात को दिमाग में रख के चलना है कि अगर दो में से जो भी आसान आए आपको मुश्किल से 10 नंबर लाने का प्रयास करना है बस, ठीक है। उस सेक्शन में अगर साइंस टफ आ गया, मैथ्स ईजी आ गया तो आपको इसमें स्कोर करना है और आपको इसमें केवल 10 या 11 नंबर लाने बस केवल। और अगर आपका मैथ टफ आ गया तो आपको इसमें केवल 10 से 11 नंबर लाने का प्रयास करना है और आपका ये आसान आ जाएगा तो आपको इसमें स्कोर करना है। बेसिकली लड़के देखो यार फंसते कहाँ हैं। देखो अगर हम साइंस को पढ़ लेना तो यार हमारा काम बहुत ही आराम से हो जाएगा। लड़के सिर्फ फंसते यहाँ पर है साइंस में और जीके रीजनिंग में, ठीक है। देखो यार नेवी का जो मैथ्स है वो एयरफोर्स से अलग होता है, ठीक है। नेवी का जो मैथ में मैं आपको बता दूं करीब 14 से 15 क्वेश्चन तो आपका एयरफोर्स के जैसा ही होता है, लेकिन बाकी जो 10 क्वेश्चन होते हैं ना भाई वो क्वेश्चन बहुत ही अजीब होते हैं। मैंने टोटल पेपर अपलोड कर रखा है, आप जाकर देख सकते हो। करीब 10 क्वेश्चन नेवी में मतलब यार बहुत ही मतलब अजीब टाइप के आते हैं। तो अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन की है तो आप इन 10 में से कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन तो कर ही लोगे। और विश्वास करो अगर आपने इतना कर लिया तो आपका सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल बात करें तो आपको मैथ में यार देखो कम से कम 15 नंबर स्कोर करने का प्रयास करना है नेवी में, ठीक है। मैथ्स में अगर बात करें तो आपको कम से कम 15 नंबर का प्रयास करना है, ठीक है। अब बात करते हैं साइंस। देखो यार फिजिक्स आप सभी लोग एयरफोर्स के लिए पढ़ ही रहे हो, राइट यार, लेकिन देखो केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक, केमिस्ट्री और बायोलॉजी इसमें एक्स्ट्रा आता है, और कंप्यूटर साइंस, ठीक, कंप्यूटर साइंस, ये तीन, इनसे यार देखो ज़्यादा क्वेश्चन है लेकिन फिर भी कम से कम 8 से 9 क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। देखो नेवी में क्या होता है ना, करीब 14 से 15 क्वेश्चन तो यार देखो फिजिक्स के आते हैं, लेकिन इसके अलावा जो बाकी क्वेश्चन होते हैं वो केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस से आते हैं। तो आपको अगर इन तीनों को आप हल्का हल्का देखो, और बायोलॉजी में बेसिकली क्या होता है, बायोलॉजी में यार देखो आपका बहुत ही सिंपल चीज़ें आती हैं। केमिस्ट्री में जैसे आपका एसिड हो गया, ठीक है, मतलब बीमारी कौन सी हो गई, बीमारी हो गई, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो देखो यार अगर आप केमिस्ट्री बायोलॉजी को पढ़ लोगे तो यार देखो मुझे विश्वास है कि आप 15 नंबर तक साइंस बहुत ही आराम से कर लोगे। और सोचो यार अगर आपने 15 नंबर साइंस में कर लिए, 15 नंबर आपने मैथ्स में कर लिए और 20 तक आपके इंग्लिश में, आप चलो यार इसमें केवल 15 ही करो बस केवल, ठीक है। मैं कहा चलो यार 20 आपको ज़्यादा लगता है तो आप इसमें केवल 15 नंबर करो। देखो साइंस में क्या, देखो इंग्लिश में क्या होता है, इसमें आपका एक क्वेश्चन पंक्चुएशन से आता है, आपके 5 क्वेश्चन कम से कम पैसेज से आते हैं और आपके करीब 8 से 9 फिलर आते हैं, ठीक है। एरर इसमें बहुत ही रेयर पूछता है, मतलब एरर क्वेश्चन इसमें बहुत ही कम आते हैं, कभी कभी शायद 1-2 क्वेश्चन आ जाए, बाकी एरर क्वेश्चन इसमें नहीं आते हैं, ठीक है। इसमें antonym, synonym, idiom phrase, one word, ये सारे बहुत ही आसान आते हैं, ठीक है। तो आप इन सबको बहुत ही आराम से कर सकते हो। देखो यार एयरफोर्स का जो इंग्लिश का पैटर्न है वो देखो यार एक अच्छे एग्जाम का पैटर्न है, मतलब कि एयरफोर्स का इंग्लिश वाकई में अच्छा होता है इस एग्जाम के मुकाबले। लेकिन नेवी का यार देखो इंग्लिश उतना अच्छा नहीं होता है। नेवी में आप बहुत ही आराम से ईजिली आप 15 प्लस तो स्कोर कर सकते हो अगर आपने बेसिकली ग्रामर पढ़ रखा है तो, ठीक है, ग्रामर और आपने वोकेबलरी पढ़ रखा है तो देखो 15 इसमें हो गया, 15 इसमें, 15 इसमें, 15 या 45 देखो आपके यहीं बन गए। और अगर आपने इसमें 15 के आपने इसमें 12 नंबर भी कर लिए ना, तब भी देखो आपके बने करीब 57 मार्क्स, और इतना आपके डबल ए के लिए काफ़ी है, ठीक है। SSR नहीं भाई, इतने में आप डबल ए क्वालिफाई हो जाओगे। तो बेसिकली देखो यार जीके में जो लोग फंसते हैं ना, देखो जीके में गलती क्या करते हैं, जीके में वो सिर्फ हिस्ट्री, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी सिर्फ इतना ही पढ़ते रह जाता है। लेकिन देखो जीके में हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी से मुश्किल से 2 या 3 क्वेश्चन आते हैं बस केवल, मैं आपको बता दे रहा हूँ, सिर्फ 2 या 3 क्वेश्चन आते हैं बस केवल। और लड़के इन 2-3 क्वेश्चंस के लिए हमेशा यहाँ हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी पढ़ते रह जाते हैं। लेकिन आपको हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी पढ़ना तो है, लेकिन बहुत डीप में नहीं पढ़ना है, ठीक है। इसमें देखो यार जो क्वेश्चंस होते हैं ना, लाइक देखो हर एक जीके के बुक्स में आगे दिया होता है, पहली महिला कौन है, पहला पुरुष कौन है, पहला ये, पहला वो, उपनाम, नदियाँ वगैरह वगैरह जो कुछ दिया होता है, उसमें से ही कम से कम आपके 6 से 7 क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो आपको उन पर फोकस करना है। इंपॉर्टेंट दिवस हो गया, ठीक है। देखो मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि क्वेश्चन कितने टाइप के बनते हैं, तो आपको उनको पढ़ लेना है। और रीजनिंग भी आपको यार मुश्किल से 5 या 6 क्वेश्चन देखो रीजनिंग इसमें फिक्स होते हैं। तो अगर आपने रीजनिंग भी कर लिया और अच्छे से पढ़ लिया आपने, देखो यार अच्छे से क्या, अगर आप देखो टेक्निकल मैथ्स पढ़ते हो तो भाई मुझे लगता है कि रीजनिंग आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यार जो बंदा टेक्निकल मैथ पढ़ता है ना उसको इसकी रीजनिंग समझ में आ जाती है, ठीक है। बेसिकली क्वेश्चन होता कैसा है, 2 क्वेश्चन आपके फिगर से होते हैं, ठीक है, मैं थोड़े से रफ कर दे रहा हूँ। 2 क्वेश्चन आपके होते हैं फिगर से, ठीक है, 2 क्वेश्चन आपके होते हैं फिगर से, एक क्वेश्चन आपका होता है ब्लड रिलेशन से, एक क्वेश्चन आपका होता है कोडिंग डिकोडिंग से, एक क्वेश्चन आपका होता है छोटा बड़ा से, ठीक है। देखो ऐसे ही 5-6 क्वेश्चन आपके इसमें बनते हैं। और देखो इसका रीजनिंग का पैटर्न भी फिक्स होता है, तो ऐसा नहीं कि यार इस बार ये आया तो अगली बार नहीं आएगा, ऐसा नहीं होता है। ऑनलाइन एग्जाम में हमेशा रीजनिंग का पैटर्न फिक्स होता है। तो अगर आप यार देखो ढंग से पेपर को एनालिसिस करोगे तो आप बहुत ही आराम से इसमें स्कोर 55 प्लस कर सकते हो। और अगर आपने 55 प्लस कर लिया तो आप बहुत ही आराम से navy AA में सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है। SSR नहीं, मैं AA की बात कर रहा हूँ। बाकी यार SSR देखो यार अच्छा बुरा ऐसी बात नहीं है, लेकिन AA काफ़ी लोग का ड्रीम होता है, तो AA में भी यार बहुत ही आसान सिलेक्शन लेना। अब देखो आपको पता है कि एयरफोर्स के मुकाबले नेवी में सिलेक्शन लेना आसान क्यों, क्योंकि यार देखो एयरफोर्स में फेज़ 2 होता है, लेकिन इसमें फेज़ 2 में ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। फेज़ 2 में इसमें केवल PFT होती है, और PFT में भी रनिंग में देखो आपको 7 मिनट देते हैं, ठीक है, जबकि एयरफोर्स आपको रनिंग में सिर्फ 6.5 मिनट देता है 1600 मीटर के लिए। तो PFT भी इसका एक तरीके से देखो यार आसान ही होता है अगर आप बात करें एयरफोर्स कंपैरिजन में तो।
तो अगर आपका ड्रीम डबल या SSR है तो देखो यार आप थोड़ा फोकस कर लो 2-3 महीने, आप बहुत ही आराम से इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। पेपर देखो यार टफ नहीं होता है, ये सिर्फ हमारी मेंटालिटी होती है कि पेपर टफ आएगा आसान आएगा। अगर पेपर टफ आया तो यार देखो सबके लिए पेपर टफ आएगा, राइट, और अगर आसान आया तो पेपर सबके लिए आसान आएगा, ठीक है। तो I hope आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।